हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे डिज़ाइनर blouse 32 साइज़ पे प्रिंसेस कट पे बनाएंगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो पहले हमें अस्तर को अच्छे से फोल्ड करके रख लेना है, डबल फोल्ड करते हुए। और अब हम लेंथ का निशान लगाएंगे। लेंथ लेना है 14.5 इंच, शोल्डर लेना है 6.5 इंच। हम बोटनेक के अकॉर्डिंग यहाँ पर शोल्डर और आर्म होल लेते हैं। तो शोल्डर हम यहाँ पर 6.5 इंच रख रहे हैं क्योंकि ये blouse 32 साइज़ पे है। और आर्म होल लेना है 6.5 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे, चेस्ट है 32 इंच, उसका फोर्थ पार्ट 8 इंच, 2.5 इंच हम मार्जिन के लिए रखेंगे। वेस्ट है 26 इंच, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे 6.5 इंच, 1.5 इंच हम लेंगे प्रिंसेस कट का शेप देने के लिए, 2 इंच मार्जिन के लिए। निशान को सीधा कर देंगे और आर्म होल की तरफ 1 इंच पे हमें आर्म होल का शेप दे देना है और कट कर लेना है। और प्रिंसेस कट का शेप देंगे, 3.5 इंच पे निशान लगाएंगे नीचे से, ऊपर से टक्स पॉइंट हम 10 इंच रखेंगे। निशान को हमें नीचे से मिला देना है इस तरह से। और यहाँ से देखिए आर्म होल तक हमें इस तरह से प्रिंसेस कट का शेप दे देना है। और इस निशान से इस तरफ हाफ इंच पे निशान लगाएंगे और दूसरी तरफ 1 इंच पे निशान लगाएंगे। निशान को ऊपर की तरफ हम इस तरह से मिला देंगे। नीचे से देखिए 2 इंच पे हमें निशान लगाना है और इस तरह से हमें प्रिंसेस कट का शेप दे देना है। कट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए दो फ्रंट पार्ट हमें कट करनी है। तो नीचे पर देखिए नीचे की तरफ मैंने और एक फ्रंट पार्ट कट कर लिया है, सिर्फ प्रिंसेस कट का शेप उस पर नहीं देना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने कट कर लिया है। और अब हम नेक विड्थ का निशान लगाएंगे। नेक विड्थ लेना है 3.5 इंच, नेक लेंथ लेना है 6 इंच, चाहे तो आप 6.5 इंच भी रख सकते हैं। और यहाँ से हमें इस तरह से नेक का शेप दे देना है, राउंड शेप। और अब देखिए जो ये पार्ट हमने कट किया था फ्रंट पार्ट और एक इसको लेना है और नेक विड्थ का निशान लगाएंगे। Neck width 3.5 inch, neck length लेना है 2.5 इंच, बोट नेक का शेप दे देंगे। और एक और इस देखिए इस पार्ट को हमें कट कर लेनी है। और अब देखिए दूसरे पार्ट के ऊपर हमें इस पार्ट को रखना है इस तरह से। और एज it is नेक का शेप हमें इस पर लगा देना है इस तरह से, देखिए इस तरह से। और अब देखिए इस पार्ट को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और नेक का शेप दूसरे तरफ भी लगा लेंगे इस तरह से। और अब निशान को हमें डार्क कर लेना है इस तरह से।
और अब इस पार्ट को हमें इस तरह से फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ से निशान लगाएंगे 3.5 इंच पे। और अब ऊपर वाले नेक से हमें निशान लगाना है 2 इंच पे और निशान को हमें इस तरह से मिला देना है नीचे की तरफ। इस तरह से निशान को मिलाना है राउंड शेप में। और अब देखिए फोल्ड करते हुए भी इस निशान को दूसरी तरफ भी लगा लेंगे इस तरह से। और अब इस नेक की तरफ से देखिए हमें 2 इंच पे निशान लगाना है और निशान को हमें इस तरह से मिला देना है। और अब आर्म होल के सेंटर पे हमें इस तरह से इसको मिला देना है, बिल्कुल आर्म होल के सेंटर पे मिलाना है। और इस पर एज इट इज़ हमें कटिंग कर लेनी है। तो मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। अब मेन फैब्रिक पर भी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए कटिंग हो चुकी है। अब हम प्रिंसेस कट वाले पार्ट को जॉइंट करेंगे। तो इस तरह से देखिए अस्तर वाले पार्ट को और प्रिंसेस कट वाले पार्ट को हमें रख लेना है और चारों तरफ स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। और प्रिंसेस कट वाले पार्ट का उल्टी तरफ ऊपर की ओर करते हुए रखना है, रॉन्ग साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। इसी तरह हमें दूसरे प्रिंसेस कट वाले पार्ट को भी रेडी कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए दोनों पार्ट को मैंने रेडी कर लिया है। और अब सेंटर वाले पार्ट को लेना है, नीचे की तरफ डबल फोल्ड करते हुए पेपर पेस्टिंग को रखना है, पिन अप कर लेंगे और नेक पर एज इट इज़ ड्रॉ कर लेंगे। साइड से दूसरे तरफ से 1 इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट कर लेनी है। और अब इस पार्ट को देखिए पेपर पेस्टिंग को हमें नेक वाले पार्ट पर रखना है और प्रेस करके चिपका लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह वाले पार्ट पर प्रेस करके चिपका लिया है। और नीचे की तरफ हमें मेन फैब्रिक को रखना है। मेन फैब्रिक का राइट साइड जो सीधी साइड है ऊपर की तरफ करते हुए रखना है। और इस तरह से नेक पर हमें एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए स्टिच कर लेनी है। और अब एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और पूरे नेक पर छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। इस तरह से छोटे-छोटे कट्स लगा लेनी है। और अब धीरे-धीरे करते हुए हमें पलट लेना है इस तरह वाले पार्ट को और इस पर प्रेस कर लेनी है। और ऊपर से एक टॉप स्टिच लगा लेनी है इस तरह से। और अब देखिए मेन फैब्रिक और अस्तर वाले पार्ट को चारों तरफ स्टिच करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया स्टिच करके। अब प्रिंसेस कट वाले पार्ट को दोनों तरफ रखते हुए चेक कर लेना है और नीचे की तरफ से हमें प्रिंसेस कट वाले पार्ट को ज्वाइंट कर लेनी है।
इसी तरह हम दूसरे तरफ भी प्रिंसेस कट वाले पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। तो देखिए दोनों प्रिंसेस कट वाले पार्ट को मैंने जॉइंट कर लिया है। और अब इस पार्ट को लेना है और नीचे की तरफ पेपर पेस्टिंग रखते हुए डिज़ाइन पे हमें निशान लगा लेना है। तो इस तरह से देखिए हमें डिज़ाइन पे निशान लगा लेंगे। और अब देखिए साइड से हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट करेंगे। इस तरह से कट कर लेनी है। और अब साइड से एक इंच लेते हुए हमें कट कर लेनी है इस तरह से। और अब इस पार्ट को हमें अस्तर वाले पार्ट पर रखना है और प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अस्तर वाले पार्ट पे रख के इसको प्रेस करके चिपका लिया है। और नीचे की तरफ हमें मेन फैब्रिक रख लेना है। मेन फैब्रिक का राइट साइड जो सीधी साइड है ऊपर की तरफ करते हुए रखनी है और सिर्फ डिज़ाइन पे ही हमें एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई करनी है। तो इस तरह से देखिए सिलाई कर लेंगे। नीचे की तरफ भी हम एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई करेंगे। और अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। और अब देखिए पूरे नेक पर और पूरे डिज़ाइन पर नीचे की तरफ हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेनी है। इस तरह से हमें छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे। और अब धीरे-धीरे करते हुए पलट लेना है। अगर पलटने में कोई प्रॉब्लम हो तो आप पिन से इसको पलट सकते हैं। इस तरह से देखिए पिन लगाकर आप पलट सकते हैं। धीरे-धीरे करते हुए पलटना पलटना है। काफ़ी इजी से ये पलट जाता है।
और इस पर देखिए अच्छे से अब हम प्रेस कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्रेस कर लिया है। अब देखिए चारों तरफ स्टिच कर लेना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक को स्टिच करते हुए कट कर लिया है और उस पर प्रेस भी कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पर मैं डोरी वाली पाइपिंग लगाऊंगी। अगर आप चाहें तो आप सिंपल पाइपिंग भी लगा सकते हैं। क्रॉस पट्टी कट करते हुए उसको जॉइंट कर लेनी है और सिंपल पाइपिंग के जैसे आप लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर डोरी वाली पाइपिंग लगा रही हूँ। इस तरह से नीचे की तरफ से डोरी वाली पाइपिंग को लगा लेंगे डिज़ाइन पे। नीचे वाले डिज़ाइन पे भी हमें लगाना है पाइपिंग को। और अब इसी तरह हम नीचे वाले डिज़ाइन पर भी पाइपिंग को लगा लेंगे। तो देखिए मैंने नीचे का साइड भी पाइपिंग लगा लिया है। और अब देखिए इस वाले नेक पार्ट पर भी हमें पाइपिंग को लगा लेनी है। तो मैंने पाइपिंग को लगा लिया है। अब देखिए दोनों पार्ट जो फ्रंट पार्ट है दोनों पार्ट को अच्छे से मिलाते हुए रख लेना है और दोनों शोल्डर हमें इस तरह से जॉइंट कर लेनी है। इस तरह से हमें दोनों शोल्डर्स को जॉइंट कर लेंगे। और अब देखिए चारों तरफ हमें इस तरह से स्टिच करते हुए दोनों पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। अच्छे से हाथ से फिनिशिंग देते जाना है और स्टिच कर लेनी है। अगर आप चाहें तो पहले ही आप इसको अच्छे से एडजस्ट कर लें। अगर कपड़ा छोटा बड़ा हो तो उसे कट कर ले और पिनअप करके उसके बाद ही आप स्टिच करें। और अब देखिए यहाँ से हमें इस तरह से जॉइंट करना है। इस तरफ भी हमें सिलाई लगाकर दोनों पार्ट को जॉइंट कर लेना है। और अब देखिए दूसरे शोल्डर की तरफ भी हमें अच्छे से मिलाते हुए इसको जॉइंट कर लेनी है आर्म होल के तरफ इस तरह से। और अब डिज़ाइन पर भी सिलाई लगाकर दोनों पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। और अब आर्म होल की तरफ हमें शेप देना है, हाफ इंच पे इस तरह से शेप देना है। प्रिंसेस कट पे हम बाद में ही शेप देते हैं, तो इस तरह से हाफ इंच पे शेप दे देना है और उस पर स्टिच करके दोनों पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। इसी तरह हम दूसरे आर्म होल को भी हाफ इंच पे शेप देंगे और स्टिच कर लेंगे। और अब हम कमर पट्टी लगाएंगे। डेढ़ इंच चौड़ी मैंने कमर पट्टी ली है। ऊपर की तरफ रखते हुए मैं कमर पट्टी को जॉइंट कर लेंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे। और अब एक सिलाई हम कमर पट्टी के ऊपर से लगाएंगे अस्तर वाले पार्ट पे इस तरह से। और अब दूसरे तरफ पलटते हुए इस पर डबल फोल्ड करते हुए सिलाई कर लेंगे, या फिर चाहे तो आप तुरपाई भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कमर पट्टी लगा ली है। अब देखिए दो पट्टी लेना है थ्री बाई थ्री इंच का और इसका हम लटकन बनाएंगे। तो इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए हमें लटकन बनाना है। और यहाँ पर देखिए डोरी मैं सिंपल रेडीमेड डोरी ले रही हूँ, आप चाहे तो डोरी को बना सकते हैं सिलाई करके। डोरी का लेंथ मैंने यहाँ पर एट इंच रखा है और इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए हमें सिलाई कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे और लटकन को सीधा कर लेंगे। डोरी के दूसरे तरफ और एक लटकन लगाना है, तो दूसरे पट्टी को हमें सिलाई करके लटकन बना लेना है।
तो देखिए दोनों तरफ मैंने लटकन को लगा लिया है। अब इस तरह से बो बनाते हुए हमें इस तरह से हाथों से बो बनाते हुए सेंटर पे हमें जॉइंट करना है। तो देखिए सिलाई लग चुकी है और इस जगह पे आप चाहे तो आप कोई भी सो बटन लगा सकते हैं या फिर कपड़े का बटन भी लगा सकते हैं। तो ये फ्रंट पार्ट बन के अब हमारा रेडी है। अब बैक पार्ट को रेडी करेंगे। तो बैक पार्ट के मैंने ऑलरेडी कटिंग कर लिया है, तो आपको मेजरमेंट दिखा देती हूँ। लेंथ लेना है 14.5 इंच, शोल्डर लेना है 6.5 इंच, आर्म होल लेना है 6.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 8 इंच और 2 इंच मार्जिन के लिए रखेंगे। वेस्ट है 6.5 इंच, 1 इंच टक्स के लिए रखेंगे और 2 इंच मार्जिन के लिए रखेंगे। और अब हम नेक का निशान लगाएंगे। नेक विड्थ लेना है 3.5 इंच, नेक लेंथ लेना है 2.5 इंच। बोट नेक का शेप दे देंगे इस तरह से और एक नेक लेंथ लगाएंगे। टोटल नेक लेंथ यहाँ पर 11 इंच रखना है, आप चाहे तो कम भी रख सकते हैं, 10 इंच भी रख सकते हैं।
और अब देखिए नेक के तरफ से हमें इस तरह से इसका सेंटर निकालना है मिलाते हुए, और विड्थ रखना है 3 इंच, आप चाहे तो 4 इंच पे रख सकते हैं। और स्केल से हम इस तरह से निशान को मिला देंगे, दोनों तरफ इस तरह से हमें मिला देना है। और अब हम इस पर कट कर लेंगे। यहाँ पर चाहे तो आप कोई भी डिज़ाइन दे सकते हैं अपने हिसाब से जो आपको पसंद है। तो यहाँ पर देखिए कटिंग हो चुकी है और मेन फैब्रिक पर भी कटिंग कर लेंगे। तो मेन फैब्रिक का राइट साइड ऊपर की तरफ करते हुए रखना है और बिल्कुल डिज़ाइन पर हमें सिलाई करनी है। इस तरह से हम सिर्फ डिज़ाइन पर ही सिलाई करेंगे। एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हमें सिलाई कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है और छोटे-छोटे कट्स लगा लेना है। और देखिए इस कॉर्नर पे भी कट लगा लेना है ताकि अच्छे से पलट जाए। और अब धीरे-धीरे करते हुए पलट लेना है। कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेना है। किसी चीज़ नोकीली चीज़ से कॉर्नर्स को अच्छे से निकाल लेंगे इस तरह से। और अब देखिए प्रेस कर लेना है और चारों तरफ स्टिच करते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने स्टिच कर लिया है, एक्स्ट्रा कपड़े को भी कट कर लिया है। और अब हम पाइपिंग लगाएंगे। तो पाइपिंग को देखिए मैं डोरी वाली यूज़ कर रही हूँ, जैसे मैंने पहले लगाया था फ्रंट पार्ट में उसी तरह बिल्कुल यहाँ पर लगा लेना है। कॉर्नर को अच्छे से निकालते हुए पाइपिंग को लगानी है। इस तरह से कॉर्नर को अच्छे से निकालते हुए पाइपिंग को लगाएं। और यहाँ पर देखिए हमें कट लगा लेना है डोरी को, इस तरह से पाइपिंग को कट लगा लेंगे और फिर दूसरे तरफ से हम इस तरह से पाइपिंग को लगाएंगे।
एक्स्ट्रा पाइपिंग को कट कर लेंगे। और अब देखिए नेक पर छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं ताकि नेक की फिनिशिंग काफ़ी अच्छे से आए। बाद में इस पर हम प्रेस कर लेंगे। और अब हम टक्स लगाएंगे, इस तरह से फोल्ड करते हुए टक्स लगाएंगे। टक्स का लेंथ 4.5 इंच रखना है। और अब देखिए आई की पट्टी लगानी है। तो यहाँ पर देखिए नीचे के साइड हमें आई की पट्टी रखनी है और ऊपर से हमें एक स्टिच कर लेनी है। और अब इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे, इस तरह से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए सिलाई करेंगे और सामने की तरफ देखिए इस तरफ भी हमें फोल्ड कर लेना है, इस पर सिलाई कर लेंगे। और अब इस तरह से फोल्ड करते हुए ऊपर से एक टॉप स्टिच लगाएंगे। चारों साइड हमें स्टिच लगा लेनी है। तो यहाँ पर देखिए आई की पट्टी लग चुकी है। अब हम हुक की पट्टी लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए हुक की पट्टी लेनी है और इस तरह से राइट साइड की तरफ से हमें हुक की पट्टी लगानी है। एक स्टिच हम अस्तर वाले पार्ट के ऊपर करेंगे इस तरह से और सामने की तरफ देखिए इस तरह से फोल्ड कर लेना है। और अब बैक साइड करते हुए हमें इस पर फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो दोनों आई और हुक की पट्टी लग चुकी है। नीचे के साइड देखिए कमर पट्टी भी मैंने लगा लिया है। और अब अच्छे से मिलाते हुए सेंटर पे पिन अप कर लेंगे और दोनों शोल्डर को मिलाते हुए स्टिच कर लेंगे। फ्रंट और बैक का शोल्डर हमें इस तरह से रखते हुए स्टिच कर लेंगे। डबल स्टिच कर लेनी है। दोनों शोल्डर्स को मैंने जॉइंट कर लिया है। और अब देखिए सीधी तरफ से हम एक सिलाई करेंगे तो नीचे से मार्जिन को हमें बैक पार्ट की तरफ रखना है। शोल्डर्स का जो मार्जिन है बैक पार्ट की तरफ रखेंगे और ऊपर से एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। और अब दोनों पार्ट को हम अच्छे से मिलाते हुए रख लेना है। और सेंटर पे देखिए इस तरह से फ्रंट पार्ट को सेंटर से मिलाते हुए मार्क कर लेंगे और बैक और फ्रंट का सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हमें पिन अप कर लेना है इस तरह से। और अब देखिए जो साइड से देखिए कपड़ा एक्स्ट्रा लगे तो इसे कट कर लेंगे अच्छे से मिलाते हुए। पहले हमें अच्छे से मिलाते हुए पिन अप कर लेना है और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। आर्म होल के साइड देखिए कपड़ा ज़्यादा है तो इसे भी हमें इस तरह से कट कर लेंगे। इस तरह से दोनों को हमें इक्वल कर लेना है कट करके। इस तरह दूसरे साइड पे हमें कट कर लेंगे। और अब देखिए आर्म होल की तरफ अब हम क्रॉस पट्टी लगाएंगे फिनिशिंग के लिए। तो यहाँ पर देखिए क्रॉस पट्टी को मैंने कट करके जॉइंट कर लिया है। डबल फोल्ड करते हुए हमें यहाँ पर क्रॉस पट्टी को लगाएंगे इस तरह से।
एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे। और अब देखिए अस्तर वाला पार्ट अगर ज़्यादा लगे, मार्जिन अगर ज़्यादा लगे तो इसे कट कर ले, छाट लेना है। और अब अस्तर वाले पार्ट पर हमें दूसरे तरफ पलटते हुए ऊपर से एक स्टिच करनी है। अस्तर वाले पार्ट पर हमें स्टिच करनी है इस तरह से। और अब बैक साइड करते हुए इस तरह से फोल्ड करेंगे और ऊपर से हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। इसी तरह हम दूसरे आर्म होल को भी रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए स्टिच मैंने लगा लिया है और ये दोनों आर्म होल बन के अब रेडी हैं। अब देखिए अब हम यहाँ पर दोनों पार्ट को हम गुम सिलाई लगाएंगे। तो दोनों पार्ट को हम इस तरह से मिलाते हुए साइड से हम एक स्टिच लगाएंगे, एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए। और अब हम इसे पलट लेंगे और साइड से एक स्टिच एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए करेंगे। इसी तरह हम दूसरे साइड भी सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा लिया है। सेंटर पे निशान लगाएंगे इस तरह से। और अब वेस्ट और चेस्ट का मार्क करेंगे। वेस्ट 6.5 इंच लेना है और चेस्ट लेना है 8 इंच। और निशान को सीधा कर लेंगे और फिटिंग का सिलाई कर लेंगे। इसी तरह हम दूसरे तरफ भी फिटिंग का सिलाई लगा लेंगे। तो blouse बन के अब रेडी है। ऊपर की तरफ देखिए मैंने 100 बटन लगाया हुआ है। अगर आप चाहे तो कपड़े का बटन भी लगा सकते हैं। और सेंटर पर भी देखिए नीचे की तरफ भी मैंने बटन लगाया हुआ है। तो मैंने यहाँ पर स्लीवलेस blouse बनाया हुआ है। अगर आपको स्लीव्स लगाना है तो आप कोई भी डिज़ाइन का स्लीव्स लगा सकते हैं। कैसे लगाना है मेरे चैनल पे अपलोड है, आप देखकर स्लीव्स को और जॉइंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.